Hello everyone, welcome back to our YouTube channel R N study success point. चलिए बच्चों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel R N study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज का वीडियो में जो हम लोग class 9th का मैथ का worksheet नंबर 8 करने वाले हैं, ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि आपकी worksheet ये है जो है twenty three seven two thousand twenty one का है। काफ़ी दिन के बाद worksheet आया है, सो मंडे के बाद आपका ये जो है यानी कि 20 तारीख के बाद सीधा आपका ये 23 तारीख को आपका worksheet है, ठीक है। मतलब 19 को आया था, अब 23 को है, क्योंकि बीच में जो था हॉलीडे पर गया था इस वजह से। तो आज का जो worksheet में पढ़ना है स्टूडेंट्स, लाइन, लाइन सेगमेंट और रे के बारे में बिल्कुल अच्छे हमें यानी कि ज्योमेट्री का एक कॉन्सेप्ट है। तो पहले पढ़ेंगे लाइन, लाइन सेगमेंट, रे के बारे में, फिर पैरेलल लाइन के बारे में। तो सबसे पहले बात बताएं तो लाइन क्या होता है। तो line is a straight path of point has no end point, जिसका कोई एंड पॉइंट नहीं हो। जैसे इधर भी देखो यहाँ से चला, इधर भी कहाँ तक चलते जाएगा पता नहीं, इधर भी कहाँ तक चलेगा खत्म, कहाँ से यह स्टार्ट हुआ कहाँ जाके ख़त्म हुआ ये पता नहीं है, तो उसे क्या बोलेंगे, लाइन बोलेंगे। A line can be named using two points on the line. इस तरह से हम किसी भी लाइन का नाम दे सकते हैं, ठीक है। इस तरह से ए बी, जैसे ए बी एक लाइन है तो ए बी पे लिख के इस तरह से एरो का साइन लगा देंगे तो ये लाइन, इससे हमें पता चल जाएगा कि यह एक क्या है, लाइन है। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद था लाइन सेगमेंट। तो लाइन सेगमेंट क्या था बच्चों, a line segment is a portion of line that has two end point, यानी कि एक लाइन का ऐसा पोर्शन होता है जहाँ पे दो फिक्स उसका एंड पॉइंट है, मतलब उसे हम बोल सकते हैं कि यहाँ से चला और यहाँ तक जाके वो ख़त्म हो गया, एक लाइन है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक लाइन हो सकता है। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope कि देखो आपको ये समझ में आ गया होगा लाइन और लाइन सेगमेंट क्या होता है। जैसे हम बोले दो सिम, दो सेंटीमीटर का लाइन बना, तो हमें पता है उसका लेंथ फिक्स है, कितना है, 2 सेंटीमीटर। और जो लाइन सेगमेंट होता है उसको हम डिनोट कैसे करते हैं, जैसे ए बी एक लाइन सेगमेंट है तो ऐसे लिख देंगे, तो ये क्या हो गया, ए बी के ऊपर सिर्फ एक लाइन खींच देंगे तो क्या होगा, लाइन सेगमेंट, और दोनों एरो लगा देंगे तो लाइन हो गया था। इसी तरह से अब हम लोग पढ़ेंगे रे के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे स्टूडेंट्स, रे क्या होता है। तो रे जो होता है बच्चों वो क्या होता है, a ray has portion of line which have one end point, यानी कि रे जो है कैसा पोर्शन होता है लाइन का जिसका एक एंड पॉइंट होता है, ठीक है। मतलब वो स्टार्टिंग पॉइंट तो फिक्स है कहाँ से चला, लेकिन कहाँ जाके ख़त्म होगा ये हमें नहीं पता। जैसे ए से चला ये तो ठीक है, लेकिन ये बी ये कहाँ जाके ख़त्म होगा ये हमें नहीं पता है, ठीक है। तो यानी कि उसे हम क्या बोलेंगे, रे। देखो ए रे हैज़ नेम यूजिंग, और उसका हम लोग रे का नाम कैसे लिखेंगे, रे का नाम कैसे लिखेंगे, इस तरह से ए बी लिख दिए और एक इस तरह से एरो डालेंगे तो ये रे था, ठीक है। अगर जो लाइन सेगमेंट लिखना था तो कैसे लिखते थे बच्चों, इस तरह से, सॉरी ये लाइन हो गया, ठीक है। अब दोनों एरो डाल दिए तो ये लाइन हो गया, ये रे हो गया, और ये जो है, ये जो है ये लाइन सेगमेंट हो गया। ये जो था क्या था स्टूडेंट्स, लाइन था, ठीक है। ये जो था बच्चों वो क्या था, रे था, क्या था, रे। और ये जो था बच्चों वो क्या था, Line segment, line segment. Okay students, तो उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। तो इसी के साथ एक अब हमें क्वेश्चन दे रखा था, एक हमें क्वेश्चन दे रखा था, look at the figure below और label them as a line, line segment और रे एंड नेम देम। ये क्या है, लाइन है या रे है या लाइन सेगमेंट है, आपको ये लिखना था और उसका नाम लिखना था। तो देखो यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक स्टार्टिंग पॉइंट तो फिक्स है, एंड पॉइंट फिक्स नहीं है। तो ये क्या होगा बच्चों, रे होगा। क्या होगा, रे। ठीक है, ये क्या है, दोनों फिक्स पॉइंट है, तो ये क्या हो सकता है, लाइन सेगमेंट। क्या हो सकता है बच्चों, लाइन सेगमेंट। और चूंकि ये रे है तो रे को हम लोग कैसे लिखेंगे स्टूडेंट्स, ऐसे इस तरह से निशान लगा देंगे पी क्यू। ये था लाइन सेगमेंट है तो हम कैसे लिखेंगे, ऐसे लिख के बस एक्स वाई। ठीक है, आ रहा समझ में। हम नीचे कॉपी में भी कर रखे, नीचे मतलब हम कर रखे दोबारा से, आप लोग वहाँ से भी अच्छे से समझ लेना, राइटिंग नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ पे हम अभी बता रहे हैं सिर्फ। एम एन जो है बच्चों वो क्या है, देखो दोनों एंड पॉइंट कोई कहीं ख़त्म नहीं हो रहा है, तो ये क्या है, लाइन है। क्या है, लाइन। और लाइन को हम लोग कैसे लिखते हैं, दोनों साइड एरो का निशान लगाएंगे एम एन लिख के। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं ये समझ में आ रहा होगा। अगर जो यहाँ से भी देखो आप लोग, हम नीचे आपके लिए कर भी रखे हैं, आप लोग देख लेना। देखो लिख रखे ऐसे डायग्राम बना लेना आप। ठीक है, ये तो हम स्क्रीनशॉट लिए हैं, तो इतना आप लोग ये, ये जो डायग्राम है बना के लिख लेना। और रे लिखने नाम कैसे लिखने बताए बता ही दिए, लिख लेना आप लोग। ठीक है, तो I hope कि देखो ये जो फर्स्ट क्वेश्चन था आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो बात करने वाले हैं स्टूडेंट्स एंगल्स के बारे में हम पढ़ेंगे कि दो लाइन के वजह से कौन कौन सा एंगल्स बनता है। अभी हम लोग एंगल्स के बारे में पढ़े थे, acute angle, obtuse angle, reflex angle, ये सब के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे दो लाइन के वजह से कौन सा लाइन एंगल बनता है। सबसे पहले जब दो लाइन आपस में इंटरसेक्ट करता है किसी, ठीक है, एक पॉइंट पे, तो वहाँ पे दो एंगल बनता है, एक तो वर्टिकली अपोजिट एंगल और जो इक्वल होता है एक लीनियर पेयर ऑफ एंगल। देखो वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होगा, जैसे ये एक ए बी एक लाइन है, ए बी, ए बी एक लाइन है और एक लाइन सी डी है, एक लाइन क्या है, सी डी है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे और सी डी है, ये दोनों किसी ओ पॉइंट पे जाके मिल रहा था, ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ से वर्टिकली अपोजिट एंगल्स फॉर्म होता है। एक तो एंगल ए ओ सी, ये जो एंगल होगा इस एंगल का बराबर होगा, angle A O C, angle A O C equal to angle B O D, angle B O D. ठीक है स्टूडेंट्स, एक तो ये बनेगा, एक तो ये बनेगा, ठीक है। दूसरा ये एंगल था, this equal to this angle, ठीक है, देख रहे हो डबल निशान डबल, एंगल ए ओ डी, ये डी है, ठीक है, angle A O D, angle A O D equal to angle B O C, angle B O C. तो I hope कि देखो वर्टिकली अपोजिट एंगल आपको समझ में आ रहा होगा कैसे बनेगा। दो लाइन इंटरसेक्ट करेगा, ठीक, जो उसके सामने वाला एंगल होगा इस एंगल, ये एंगल का इक्वल होगा वर्टिकली से, और ये एंगल ये एंगल का इक्वल होगा वर्टिकली से। ठीक है, इसका नामकरण वन टू भी लिख सकते हैं अपने, अ, इजी के लिए जैसे ए ओ सी को हम वन मान लेते हैं, एंगल वन, इसको थ्री में, जैसे इसको वन मान लिया, ठीक है, इसको टू मान लेते हैं आप, इसको थ्री मान लेते हैं, इसको फोर, इस एंगल का तो एंगल वन थ्री का इक्वल होगा, एंगल टू फोर का इक्वल होगा, ठीक है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपको समझ में नहीं आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर बात ज़्यादा देखो आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझना है तो तुम ऑलरेडी पहले भी प्रीवियस वीडियो अपलोड कर रखे हैं और हम दोबारा से इसे कॉन्सेप्ट एन सी जब करा रहे हैं तो वहाँ भी हम पढ़ाएंगे आपको। तो करना तो हम इसे जस्ट आपको एक अपलोड कर देंगे वीडियो पूरा कॉन्सेप्ट का, क्योंकि ये पूरा बना हुआ है तो आपके लिए हम यूट्यूब पे अपलोड कर देंगे, आप लोग वहाँ पे दोबारा से समझ सकते हो पैरेलल लाइन्स वगैरह के बारे में क्या है और अच्छे से बोर्ड पे करा के कराएंगे। तो लाइन्स देखो, अब हमें था linear pair of angle. Linear pair of के एंगल के लिए क्या चाहिए, हमेशा एक लाइन पे एक रे स्टैंड हो, जैसे इस तरह से आप देख रहे थे कि एक वर्टिकली अपोजिट एंगल ये बन रहा था ना, तब हम इतना ही पोर्शन ले रहे हैं बस, ये और ये, तो ये जो एंगल दोनों बनेगा यहाँ पे, ये दोनों लीनियर पेयर ऑफ एंगल होगा। हमेशा एक लाइन पे एक रे स्टैंड होगा तो वहाँ से जो दो एंगल फॉर्म होगा वो लीनियर पेयर ऑफ एंगल होगा, और उसका सम क्या होगा स्टूडेंट्स, 180 डिग्री होगा। उसका सम कितना होगा स्टूडेंट्स, 180 डिग्री होगा, ठीक है। तो therefore this angle plus this angle equal to 180 degree. Okay students, तो I hope कि देखो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। देखो यहाँ पे ये जो एंगल वन थ्री इक्वल लिया था, angle one equal to angle three ये था, और angle two equal to angle four ये था वर्टिकली अपोजिट एंगल से, ठीक है। लीनियर पेयर ऑफ एंगल क्या था, angle one plus angle two equal to one hundred eighty degree, angle three plus angle four, ये ये लीनियर पेयर था, ठीक है। इसी तरह से एंगल फोर और वन भी बना सकता है, टू और थ्री भी बना सकता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये सभी लीनियर पेयर ऑफ एंगल था। अब हम बात करेंगे पेयर्स ऑफ एंगल में पैरेलल लाइंस के बारे में। जब दो लाइन आपस में पैरेलल होगा तो उसमें कितने तरह से angle, when two lines are parallel, when when two lines are parallel are intersect by a transversal, then इस तरह से एंगल बनेगा। जब देखो जब दो लाइन पैरेलल होगा और उसको एक ट्रांसवर्सल कट कर रहा है, जैसे ये दो लाइन पैरेलल है, यहाँ पे हम मान लिए कि एल और एम दो लाइन है जो आपस में पैरेलल है, इसे एक टी, एक, एक जो टी लाइन है, ट्रांसवर्सल का काम, ट्रांसवर्सल मतलब होता है कि एक ऐसी लाइन जो किसी दो लाइन को कट कर रहा हो तो ट्रांसवर्सल होता है। तो इसे एक ट्रांसवर्सल टी जो है कट कर रहा है, तो यहाँ से देखो अब चार कितने एंगल बन रहा था, मान लो ये एंगल वन है, ये एंगल टू है, ये एंगल थ्री है, ये एंगल फोर है, ये एंगल फाइव है, ठीक है, ये एंगल सिक्स है, ये एंगल सेवन, ठीक है। देखो यहाँ पे एक मिस हो गया था, टोटल आठ एंगल हमारा बनेगा, टोटल एट एंगल बनेगा। तो इसमें बहुत सारे एंगल्स का पेयर भी बनता है, अलग अलग एंगल्स का पेयर बनेगा। सबसे पहला देखो था पेयर्स ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल। तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स के क्या होता है बच्चों, हमेशा ध्यान से समझना। जैसे ये दो लाइन है, थोड़ा देखो हम प्रॉपर तरीके से बनाने का कोशिश करेंगे।
ये आपका लाइन है। देखो यहाँ डायग्राम भी दे रखा है, इसी डायग्राम को हम थोड़ा बड़ा करके बना रहे हैं। और ये एल और एम पैरेलल लाइन था, ये जो था क्या था एंगल वन, ये जो था एंगल था टू, उसके बाद था स्टूडेंट्स ये एंगल थ्री था, ये एंगल फोर है, ये एंगल फाइव है और ये एंगल सिक्स है, फिर ये एंगल सेवन है और ये एंगल एट है। आई होप ऐसे ही आप लोग सेवन क्लास में देखो अच्छे से पढ़े होंगे। तो करस्पॉन्डिंग एंगल कब बनता है, पहले जो ट्रांसवर्सल लाइन है इसका सेम ही साइड देखेंगे, सेम साइड देखेंगे, मतलब देखो अब हम थोड़ा सेम फिगर को मान लो जूम करके इतना हम बना रहे हैं, इसी साइड देख रहे थे यही, तो इसमें अब कौन कौन सा एंगल है, वन है, फोर है, यहाँ पे क्या था फाइव है और यहाँ पे एट है। अब तो ये हो गया, यही एक साइड, मतलब या तो हम इस साइड देख रहे हैं या तो हम इस साइड देखेंगे, ठीक है। जब सेम साइड देखेंगे तो एक एंगल छोड़ के एक, जैसे एंगल वन लिए तो एंगल वन के बाद हम फोर को छोड़ देंगे फाइव, एंगल वन और फाइव करस्पॉन्डिंग एंगल्स का पेयर बनाएगा। क्या बनाएगा, करस्पॉन्डिंग एंगल्स का पेयर बनाएगा। सिमिलरली एंगल फोर इक्वल होता है एंगल एट का होगा ये, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होता है हमेशा, तो एंगल फोर इक्वल होगा एंगल एट का, ठीक है, और एंगल वन इक्वल होगा एंगल फाइव का। तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर है, यानी कि एक लाइन का एक्सटीरियर एंगल लेना तो दूसरी लाइन का इंटीरियर लेना। फिर देखो इस लाइन का हम इंटीरियर लिए तो इस लाइन का एक्सटीरियर लेंगे। ऐसे नॉर्मल लैंग्वेज आप याद करने के लिए सबसे शॉर्ट ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हो कि पहले तो हमें ट्रांसवर्सल का एक ही साइड देखना है, एक ही साइड देखना, फिर एक एंगल छोड़ के जैसे वन लिए तो फोर को हम नहीं, नहीं देखेंगे फाइव लेंगे, फिर फोर लिए तो फाइव को नहीं देखेंगे एट, तो वन और फाइव करस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर होगा और वन और फाइव होगा, फोर और एट होगा, ठीक है। इसी तरह से, इसी तरह से देखो मान लो जैसे आपका ये तो डायग्राम यहाँ पे दिख रहा है, मान लो हम इस साइड देखते हैं तो इस बार हम आपके लिए मतलब एक तरह से जूम कर दिए कि आपको हम इतना ही दिखा रहे हैं, आपको इतना ही दिखा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या देख रहे थे, इसमें देख रहे थे यहाँ पे एक तो एंगल टू है, एक एंगल थ्री है, एक एंगल सिक्स है और एक एंगल सेवन है। तो आप लोग देख रहे थे कि एंगल टू एक जैसे टू लिए, एंगल टू लेंगे तो अब क्या इसके बाद क्या है थ्री, थ्री को छोड़ देना एंगल सिक्स, ये एक करस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर हो गया। फिर एंगल थ्री लेंगे तो सिक्स, इसके बाद इसे छोड़ दो सेवन का एक हो गया पेयर, तो angle three equal to angle seven. आ रहा समझ में? तो टोटल फोर पेयर बनेगा करस्पॉन्डिंग एंगल का। कितना पेयर बनेगा बच्चों, चार पेयर बनेगा करस्पॉन्डिंग एंगल का, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताना, अगर जो प्रॉब्लम हो रहा होगा तो हम पूरे बोर्ड पे अच्छे से करके आपको समझाएंगे। कमेंट जरूर करना, ज़्यादा बच्चों का कमेंट आएगा तो हम इसे तुरंत आपका worksheet जिस दिन है ना आ रहा है, ठीक है, उसी दिन हम वीडियो अपलोड कर देंगे जस्ट, ठीक है, बोर्ड पे करके बिल्कुल अच्छे से डिटेल में समझाएंगे वहाँ पे और अच्छे से। बस आप लोग कमेंट करके जरूर बताना समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, जो भी समस्या हो। उसके बाद देखो हम बात करने वाले थे students pairs of alternate interior angle. Alternate interior मतलब देखो हमें पता है कि यहाँ पे हमें क्या देखना है, इंटीरियर एंगल ही देखना है, अंदर का ही कोण देखना है। अल्टरनेट उल्टा, अल्टरनेट इंटीरियर मतलब देखो अब जैसे हम थोड़ा फिगर को पूरा जूम करके आपको दिखा रहे हैं तो देखो ये है, ये है। अब देखो इंटीरियर एंगल थ्री फोर थ्री है, फोर है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, ये इंटीरियर एंगल है, ठीक है। इसमें से हमें क्या देखना है, इसमें से हमें देखना है, और इसमें से हमें देखना था क्या, अल्टरनेट। तो अल्टरनेट देखो मतलब क्या होता है कि अगर जो एक इंटीरियर एंगल आप इस लाइन का ये ले रहे हैं तो दूसरे का ये नहीं, ये आपको लेना है, तो एंगल थ्री फाइव। उससे भी ज़्यादा देखना है आपको, जेड बनाना है, उल्टा या सीधा जेड या एन भी बन सकता है। और जेड बना है जिसमें कौन कौन सा एंगल आ रहा है, एक तो एंगल थ्री आ रहा है, एक एंगल फाइव आ रहा है। तो एंगल थ्री और फाइव जो होगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होगा। दूसरा इस तरह से आप लोग जेड बनाओगे देखो तो इसमें क्या आ रहा है, एंगल फोर आ रहा है और एंगल सिक्स आ रहा है। तो एक तो थ्री और फाइव का अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का पेयर होगा, एक फोर और सिक्स का अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का पेयर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप कि देखो ये चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा और आप लोग चीज़ों को अच्छे से करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ से क्या आ गया कि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल का पेयर था। सिमिलरली इसी तरह से अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल का भी पेयर बनेगा। अल्टरनेट मतलब वही एक साथ एक्सटीरियर एंगल इस बार लेंगे, इस बार अल्टरनेट एक्सटीरियर आ रहा है तो एक्सटीरियर। जैसे अब देखो एक्सटीरियर एंगल में क्या क्या है, ये लाइन के बाहर एक तो एंगल वन है, एक एंगल टू है, एक एंगल सेवन है, एक एंगल एट है। अगर जो आप एंगल वन लिए, एंगल वन ले रहे हैं तो देखो इसके सामने तो एक्सटीरियर एंगल एट है, लेकिन नहीं अल्टरनेट लेना है। एक बार ट्रांसवर्सल का इधर देखेंगे तो एक बार ट्रांसवर्सल का इधर देखेंगे, तो एंगल वन और एंगल सेवन ये अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। एंगल टू और एंगल एट ये अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। और अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल जो होता है स्टूडेंट्स वो हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। वो हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप कि देखो ये भी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। ये भी देखो हम ना क्वेश्चंस में एक हम वैल्यू भी निकाल रखे हैं कि कैसे इक्वल होता है। आपको हम डायरेक्ट नहीं लिखे हैं वन सेवन के इक्वल, वहाँ पे हम करके भी बताया आपको, जब क्वेश्चंस कराएंगे ना आज का तो वहाँ पे देखना। लास्ट जो एंगल्स का फॉर्म था वो pairs of interior angles on the same side of transversal या सप्लीमेंट्री, इसे हम लोग कंजिक्यूटिव इंटीरियर एंगल भी बोलते हैं। और जो सेम साइड लाइन, अभी देखो हम अलग अलग देख रहे थे interior angle, alternate interior angle पढ़े थे अलग अलग, वो तो इक्वल था, लेकिन सेम साइड में जो होगा वो हमेशा सम एसोसिएट। अब सेम साइड में क्या था देखो, फिर से हम फिगर को जूम करेंगे और आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करेंगे। सेम साइड मतलब देखो क्या है, इस लाइन का सेम साइड में इंटीरियर एंगल क्या है, फोर और फाइव, तो ये दोनों का सम क्या होता है, सप्लीमेंट्री, मतलब angle four plus angle five जो है वो क्या होगा स्टूडेंट्स, one hundred eighty degree. Similarly angle three plus angle six जो है स्टूडेंट्स वो क्या होगा, वन हंड्रेड एट्टी डिग्री। तो आई होप कि देखो आपको ये सब सारे चीज़ों को समझ पा रहे होंगे, ये सब सारे चीज़ें आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या था। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हम लोग चार पेयर का एंगल पढ़े, corresponding angles, alternate interior angle, alternate exterior angle, supply और कंजिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स, जिसे हम लोग pairs of interior angles on same side of transversal और सप्लीमेंट्री लिख रखा है, उसे पेयर्स को हम लोग कंजिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स बोलते हैं। उसके बाद हमें एक क्वेश्चन दे रखा है, ये क्वेश्चन दे रखा है कि यहाँ भी देखो एल एम का पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है, और इसमें से हमें एंगल वन की वैल्यू दे रखा है एक सौ पंद्रह डिग्री, ये दे रखा है एक सौ पंद्रह डिग्री, बाकी सभी एंगल आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है, angle two, angle three, angle five, angle eight, ठीक है। तो देखो थोड़ा हम पहले रफली समझे, यहाँ पे हम दोबारा से रफली क्या हम देखो नीचे कर भी रखे आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग क्वेश्चन देखोगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप लोग देखोगे तो सबसे पहले हम एंगल टू कैसे निकालेंगे इसके बारे में हम लोग सोचेंगे। तो एंगल वन और देखो ये, ये एक लाइन है, एक लाइन है, इसमें एंगल वन देखो ये हम यहाँ पे इतना दिखा है तो ऐसे है ना, इतना डायग्राम को देखो तो ये एंगल वन और ये एंगल टू। आप बताओ ये दोनों कौन सा एंगल बना रहा है, जल्दी से बताओ आप लोग। ये लीनियर पेयर ऑफ एंगल बना रहा है और लीनियर पेयर ऑफ एंगल का सम क्या होता है बच्चों, 180 डिग्री सप्लीमेंट्री होता है, यानी कि 180 डिग्री। तो हम बोल सकते हैं कि angle one plus angle two जो होगा, देखो यहाँ पे लिख रखे angle one plus angle two equal to 180 degree. Reason बगल में जरूर लिखना है, linear pair of, linear pairs of angle, linear pair of angle लिखना है इस तरह से, लीनियर पेयर्स ऑफ एंगल्स, ठीक है। ये एंगल का साइन है, हम ऐसे एरो डालें क्योंकि हमें यहाँ पे साइन एंगल का नहीं मिल रहा था, मुश्किल था, तो हम इस तरह से आप लोग ऐसे लिखोगे angle one plus angle two equal to one hundred eighty degree, ठीक है। अब यहाँ से हमें एंगल टू चाहिए तो पहले तो एंगल वन का वैल्यू रखेंगे, यानी कि one hundred fifty plus angle two equal to one hundred eighty degree. Angle two equal to क्या होगा, one hundred eighty minus one hundred fifteen, यानी कि एंगल टू इक्वल टू क्या आ जाएगा, सिक्सटी फाइव डिग्री। देखो आज थोड़ा आज आई होप कि आज आपको राइटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा होगा, काफ़ी स्टूडेंट्स को डाउट था, थोड़ा हम कॉपी पे लिख के बताते थे तो इसलिए हम थोड़ा टाइप किए, ठीक है, ताकि आपको समझ में आसानी से। तो देखो यहाँ से एंगल टू तो आ गया हमारे पास, एंगल टू आ गया। ये क्या था, ये था एक सौ पन-, एंगल वन जो था ये एक सौ पंद्रह डिग्री था, तो एंगल टू जो है वो क्या होगा, एक सौ अस्सी में से पंद्रह को माइनस किए थे तो कितना आया था, सिक्सटी फाइव डिग्री। तो ये तो आ गया। उसके बाद एंगल थ्री निकालना, तो अब देखो एंगल टू के बाद हमें देखो पूछ रहा था स्टूडेंट्स एंगल थ्री, तो आप ये बताओ एंगल वन, देखो अब इस तरह से फिर से इस तरह से देखोगे तो ये एंगल वन है और ये एंगल थ्री है, बताइए दोनों कौन सा एंगल बना रहा है, वर्टिकली अपोजिट एंगल बना रहा है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स बना रहा है, तो हम बोल सकते हैं angle three, angle one equal to angle three by vertically opposite angles. तो एंगल वन जो है वो एक सौ पंद्रह है, तो एंगल थ्री भी एक सौ पंद्रह होगा, ठीक है। तो देखो वही चीज़ हम किए, वही हम आपके लिए कर रखे, ठीक है। यहाँ पे आप लोग लिखोगे angle three equal to angle one, क्या लिखोगे students, angle three equal to angle one, और रीजन लिखोगे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। यहाँ से आ जाएगा angle three equal to one hundred fifteen degree, ठीक है, क्योंकि एंगल वन क्या है, एंगल वन जो है क्या है, एक सौ पंद्रह डिग्री, ठीक है। तो आई होप कि ये भी समझ में आ गया। एंगल वन का भी वैल्यू कमेंट करके जरूर बताना कहीं पे कोई भी समस्या हो तो, ठीक है। उसके बाद था स्टूडेंट्स, उसके बाद जो था एंगल फाइव, तो एंगल फाइव जो है हमें निकालना है। तो आप लोग देखोगे कि देखो आप फिर से डायग्राम में देखो, फिर से डायग्राम में देखो फाइव क्या है, फाइव आप कैसे निकाल सकते हो, क्योंकि हमें वैल्यू पता है वन का, टू का, थ्री का, तो कैसे रिलेट करेंगे। तो हम देख रहे हैं कि एंगल वन एक छोड़ दो सिक्स को, तो ये फाइव हो गया, तो angle one equal to angle five हो रहा है, किससे? करस्पॉन्डिंग एंगल से। करस्पॉन्डिंग एंगल से angle one equal to angle five. तो हम बोल सकते हैं एंगल वन जो है किसके बराबर होगा स्टूडेंट्स? एंगल वन जो है वो किसके बराबर होगा? Angle one equal to angle five by corresponding angle. Angle one का वैल्यू एक सौ पंद्रह था तो एंगल फाइव की वैल्यू एक सौ पंद्रह होगा। ठीक है, तो I hope कि देखो एंगल फाइव भी आपको निकाले कैसे समझ में आ गया होगा। उसके बाद था स्टूडेंट्स एंगल एट, एंगल एट तो देखो एक तो चीज़ आप बता सकते हो एंगल एट, तो एंगल एट जो है देखो अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल है टू का, एक तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो angle two equal to angle eight, reason लिखना alternate exterior angle, alternate exterior angle. तो एंगल टू का वैल्यू देखो अभी हम लोग निकाले थे सिक्सटी फाइव डिग्री, तो एंगल एट भी जो है वो भी आएगा क्या सिक्सटी फाइव डिग्री। ठीक है, एक तो ये रीजन हो गया। दूसरा हम क्या किए हैं, दूसरा थोड़ा मैं आपको समझाने के लिए कि अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल आपको नहीं पता होगा तो पहले हम क्या किए एंगल टू से एंगल फोर की वैल्यू निकाल लिए, तो angle two equal to angle four vertically opposite angle, फिर angle four equal to angle eight corresponding angle से। तो थोड़ा बड़ा हुआ लेकिन समझ में भी आ रहा होगा कि दो चार वर्टिकली से बराबर होगा, चार और आठ करस्पॉन्डिंग से बराबर होगा, तो यहाँ से भी सेम ही आया। तो हम लिख जो रखे इस तरह से कर रखे, ठीक है, आपके लिए। ठीक है, यहाँ से पहले देखो हम लिखे हैं क्या कि angle two equal to angle four vertically opposite angles, ठीक है, डायग्राम में आप लोग देखे होंगे, यानी कि फोर सिक्सटी फाइव डिग्री आ गया। फिर angle four equal to angle eight corresponding angle से, तो एंगल एट जो है वो भी सिक्सटी फाइव डिग्री आ गया। हम ऐसे हम बताए थे, आप डायरेक्ट लिख लेना angle two equal to angle eight, reason क्या डालना बाय अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स, और एंगल टू का वैल्यू कितना था सिक्सटी फाइव, इसलिए एंगल एट का भी वैल्यू क्या होगा सिक्सटी फाइव, यहाँ भी वही आया। तो ठीक है, यहाँ से हम देखो आप याद करो क्वेश्चन में हम बताए थे कि एक्सटीरियर एंगल इक्वल कैसे होता है, समझाएंगे भी, तो यहाँ से प्रूव भी हो गया। तो I hope students देखो आपको जो worksheet था आज काफ़ी वीडियो जो है वो हेल्प worksheet करने में काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, आप लोग काफ़ी चीज़ों को समझे होंगे। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।